हेलो बच्चों, आज का हमारा सवाल है, एक धावक ओलंपिक खेल में 100 मीटर की दूरी को 10 सेकंड में तय करता है। इस धावक की गतिज ऊर्जा की सीमा होगी। धावक का द्रव्यमान 40 किलोग्राम से 100 किलोग्राम के मध्य मानते हुए। अब देखिए, हमें पता है धावक की चाल, धावक की चाल v अगर हम लिखें तो धावक की चाल v बराबर क्या होगी? दूरी बटा समय। दूरी कितनी है? 100 और समय कितना है? 10 सेकेंड। तो v बराबर कितना आ गया? 10 मीटर प्रति सेकंड आ गया। धावक की चाल कितनी आ गई? 10 मीटर प्रति सेकंड। अब धावक की हमें गतिज ऊर्जा की सीमा बतानी है, तो गतिज ऊर्जा काइनेटिक एनर्जी मिनिमम कितनी होगी? जब धावक का द्रव्यमान कम होगा तब गतिज ऊर्जा क्या होगी? कम होगी। तो एक बटा दो और कम द्रव्यमान कितना है? चालीस गुणा दस का स्क्वायर। दो से ये बीस बार कटा, बीस गुणा सौ, तो मिनिमम गतिज ऊर्जा कितनी हो गई? दो हजार जूल। और अधिकतम गतिज ऊर्जा कब होगी? जब इसका द्रव्यमान सौ केजी है, तो अधिकतम गतिज ऊर्जा कितनी होगी? एक बटा दो गुणा सौ गुणा दस का स्क्वायर। सौ से ये पचास बार कट गया, तो अधिकतम गतिज ऊर्जा कितनी हो गई आपकी? पाँच हजार जूल। आपसे पूछा है गतिज ऊर्जा की सीमा क्या है, रेंज क्या है, दो हज़ार से लेके पाँच हज़ार तक। तो अपना दूसरा ऑप्शन सही होगा। आशा है आपको सोल्यूशन पसंद आया होगा। धन्यवाद।